भाजपा ने जिला पंचाय सदसे पत के उमीदवारों की सूची ने कई सियासी चालू को पलट दिया है भाजपा की संसद और विठायक अपने भाई, बेटीों और भतीजे को जिला पंचाय सदसे पत का उमीदवार नहीं बनवापाई पाठी हाई कमान ने कारेकरताओं को उमीदवार बनाने को प्राध मिक्ता दी शुकरवार को पाठी हाई कमान ने जिला पंचाय सदसे पद के 60 उमीदवारों की घोशना की वहीं तीन उमीदवारों ने प्रमुकता से अपने वाद से दाविदारी की थी टिकेटों की घोशना के बाद राजनितिक परिवारों में खलबली मची हुई है अंदर खाने के परिवार के लोग एक दूसरे के उपर आरोप प्रत्यरूप लगा रहे हैं वहीं जला पंचार 57 से कुवर सुभाष पटेल की पुत्र भदू रश्मी पटेल और भोजीपुरा के ब्लॉक प्रमुक योगिश पटेल की पतनी देखा पटेल उमीदवार बनने में काम्याब रही आईए जानेंगे क्या कुछ कहा कुवर सुभाष पटेल की सुपुत्र प्रशान्थ पटेल ने हमारे संबादाता देवेंद्र पटेल से खास बातचीत में देखिए पूरी रिपोर्ट यहां से बाठ 55 से चुनाब रव रही है आपको बता दे कि जिले भर में एक एहम राजडिती मानी जा रही है और छेत्र में लोगों का किस तरीकी का रुझान है हम आपको बताएंगे और जानेंगे प्रशानथ पटेल से कि किस तरीके से राज्णीती की सुरुआत की आपन प्रिके से आज पार्टी ने अपने प्रत्यासी गोज़त करा है श्रीमती रस्मी पटेल जो मेरी भावी है तो मेरा केवल इतना कहना है कि इस छेत्र में जो विकास की गंगा वहनी चाहिए उस तरह से इस छेत्र में विकास नहीं हो पाया है और यह शेत्र क्योंकि शहर से प्रियास करेंगे जहां जहां बिद्धध्याले की आवश्यक्ता है और कोई परात घर की आवश्यक्ता है जिन जो बड़े बड़े गाउं उन में बरादगरों की समस्या है आज बेती हों इतुरों बाक्टेंगे हम पूरा करने प्रियासर करेंगे ऐसा मेरा विश्वास है कि हम इस चीज में जरूर कामया हुएंगे